आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि जो megasporophyll of vascular plant is analogous to which structure in angiosperm. Okay, अब जो megasporophyll होता है वो किसके एनालॉगस होता है angiosperms के अंदर। अब देखो, एनालॉगस मतलब कि स्ट्रक्चर्स जो हैं उनका देखने में अलग-अलग लगेंगे, लेकिन फंक्शन क्या है, सेम सेम है। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमें वर्ड दे रखा है megasporophyll, इसको थोड़ा अच्छे से अलग-अलग करके समझते हैं कि इसका मीनिंग क्या है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फिल से। फिल का मतलब क्या होता है, लीफ, ओके, और वी कैन से स्टॉक। तो फिल का मतलब होता है लीफ और स्टॉक, ओके। अब आता है स्पोरो, यानी कि जो लीफ हमारी स्पोर बियर करती है, ठीक है, और we can say sporangium bear करती है। स्पोरेंजियम कौन सा स्ट्रक्चर होता है, ऐसा स्ट्रक्चर जिसके अंदर प्रेजेंट होते हैं क्या, स्पोर्स। तो ऐसी लीफ जिसके ऊपर स्पोरेंजियम प्रेजेंट होता है उसको हम क्या कहते हैं, स्पोरोफिल। तो स्पोरोफिल तक हो गया क्लियर, ओके। अब इसके ऊपर क्या आ रहा है, मेगा आ रहा है। अब देखो हमारे दो टर्म्स होते हैं, जैसे कि आपने पहले भी पढ़ा होगा, एक होता है मेगा और एक होता है माइक्रो। तो मेगा डिनोट किसको करता है, फीमेल को, और माइक्रो किसको डिनोट करता है, मेल को। ये नाम क्यों रखे गए हैं, डिपेंडिंग अपॉन देयर साइज। अपने जो मेल गैमेट्स होते हैं फ्लावर के केस में, या कह सकते हैं किसी भी प्लांट के केस में, वो छोटे होते हैं कंपेयर टू फीमेल गैमेट और फीमेल रिप्रोडक्टिव यूनिट्स, इसलिए इनका नाम क्या रख दिया है, माइक्रो, ओके। तो अब अगर इस पूरे टर्म को हम अच्छे से पढ़ेंगे मिला के, तो ऐसी लीफ जो बियर करेगी क्या, megasporangium, ओके, megasporangium, उसी को हम क्या कह देंगे, megasporophyll. और दूसरे टर्म्स में क्या कह सकते हैं, ऐसी स्टॉक जो बियर करेगी क्या, megasporangium, ओके, वही क्या हो जाएगा अपना megasporophyll. और megasporangium के अंदर क्या प्रेजेंट होंगे अपने, मेगास्पोर्स, ठीक है, और we can say megaspore mother cell. अब स्टेमन, स्टेमन जो होता है अपना क्या है, एक मेल रिप्रोडक्टिव यूनिट है angiosperms के अंदर। और बात किसकी हो रही है, मेगा डेट मीन्स की फीमेल। ये वाला ऑप्शन यहाँ से हटा दो, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है लीफ, लीफ के ऊपर हमारे क्या कहते हैं, अगर प्रेजेंट होता क्या, megasporangium, ठीक है, यानी कि ऐसा स्ट्रक्चर जो बियर करता है क्या, मेगास्पोर्स, तो अपना लीफ क्या कह देते हैं उसको हम, megasporophyll, लेकिन ऐसा नहीं होता है angiosperms में, ठीक है। अब सेकंड ऑप्शन दे रखा है ओव्यूल। देखो ओव्यूल ऐसा स्ट्रक्चर है जो बियर करता है क्या? मेगा स्पोर that means कि जो ओव्यूल है अपना, वो क्या है? एक मेगास्पोरेंजियम है। अब ओव्यूल जिस स्टॉक के अंदर होगा या कह सकते हैं जिस वॉल के अंदर होगा, वही अपना क्या हो जाएगा? megasporophyll. ध्यान से समझना इस बात को कि जो ओव्यूल है, फिर से समझो, ये अपना क्या है? एक ऐसा स्ट्रक्चर जो बियर करता है मेगास्पोर। और जैसे मैंने यहाँ पे बताया था कि मेगास्पोरेंजियम के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं? मेगास्पोर्स। और जिस स्टॉक पे मेगास्पोरेंजियम प्रेजेंट होते हैं, उस स्टॉक को हम क्या कहते हैं? megasporophyll. ओके कूल तो यहाँ पे अब क्या है? ओव्यूल अपना क्या हो गया? मेगास्पोरेंजियम हो गया। अब आते हैं हम कार्पेल पे। तो कार्पेल जो होता है अपना, वो क्या है? एक फीमेल रिप्रोडक्टिव यूनिट। इसके तीन पार्ट्स होते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं, ये होता है अपना स्टिग्मा, ये है ट्यूब वाला पोर्शन स्टाइल, अंदर प्रेजेंट होता है यहाँ पे ये पोर्शन जो होता है इसको ओवरी कहते हैं, और ओवरी के अंदर प्रेजेंट होते हैं ओव्यूल, यानी कि इस स्टॉक के अंदर प्रेजेंट क्या है? मेगास्पोरेंजियम। That means अपनी जो ये स्टॉक है वो क्या हो जाएगी? ये हो जाएगा एक megasporophyll. ओके, तो अपना यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर थर्ड, कार्पेल। अब कार्पेल की जगह आपको यहाँ पे देखो पिस्टिल भी दे सकते हैं, क्योंकि कार्पेल का दूसरा नाम क्या है? पिस्टिल है। ओके, साथ ही साथ गाइनोशियम भी दे सकते हैं, क्योंकि कार्पेल को हम गाइनोशियम भी कहते हैं। तो एक ही स्ट्रक्चर के तीन नेम से कोई भी ऑप्शन यहाँ पे आ सकता है, इसलिए मैंने बाकी के दो नेम भी बता दिए हैं। Thank you so much.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।